दोस्तों जब भी आपसे आपका कोई दोस्त आपका लैप्टप या फिर पीसी मांगता है यूज़ करने के लिए तो आपके मन में ये डर जरूब बना रहता है कि कहीं आपका वो दोस्ट आपके computer में कोई external device यूज़ करके आपके computer को virus infected ना कर दे या फिर आपका वो दोस्ट कहीं आपके computer में कोई भी external device जैसे की pen drive या फिर external hard disk यूज़ करके आपके personal data को चोरी ना कर दे इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने कंप्यूटर को किसी को भी देने से पहले आप अपने कंप्यूटर के USB पोर्स को disable कर सकते हैं ताकि आपके कंप्यूटर में कोई भी external device काम ही न करे तो यह जानने के लिए दोस्तों आप इ यूटूब पे देख रहे हैं तो दोस्तों चैनल को जुरूट सब्सक्राइब कर देना क्यूंकि आपको बता है मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही नए-ने टपिक्स पे नए-ने वीडियो लेकर आठा रहता हूँ तो आईए दोस्तों आज कुछ नए आसे दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास ही एक Pen Drive है मैं अभी इस Pen Drive को अपने लेकर अप में लगाता हूँ और यहाँ पे देखिए यह Pen Drive मेरे लेकर अप में detect कर रहा है यानि कि अभी मेरे laptop का USB code enable है ऐसे में दोस्तों कोई भी बंदा मेरे laptop में कोई भी external device यूज़ करके मेरे laptop को वायरस से infect कर सकता है या फिर मेरे personal data को चोरी भी कर सकता है तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप किसी भी laptop या फिल PC के USB port को disable करेंगे और फिर बार में आप उसको कैसे enable करेंगे तो फिलाल दोस्तों मैं अपने pen drive को यहां से Egypt कर देता हूँ इसको मैं यहां से बाहर निकाल देता हूँ अब दोस्तों किसी भी laptop या फिल PC के USB port को disable करने के लिए सबसे पहले आपको यहां नीचे start button पे right mouse क्लिक करना है फिर आपको यहां run पे क्लिक करना है और यह run box open हो जाएगा run box open करने का दोस्तों दूसरा तरीका यह है कि आपको अपने keyboard पे windows के साथ R button प्रेस करना है और run box open हो जाएगा run box में दोस्तों आपको टाइप करना है R E G E D I T reg edit लिखके आपको यहां पे इंटर करना है reg edit दोस्तों registry editor का short form है और दोस्तों registry editor का यह page open हो जाएगा इस page पे आप देखिए left side में edge key से आपको बहुत सारे options मिलेंगे इसमें से तीसरा option आपको मिलेगा edge key local machine इसके आगे यह जो छोटा सा थीर का निशान दिया है इस पे click करके आपको इसको expand करना है फिर इसके अंदर नीचे आपको एक option मिलेगा system का इसको भी expand करना है और इसके अंदर तीसरा option आपको यहां पे मिलेगा current control से इसको भी expand करना है अब इसके अंदर देखिए आपको second last option मिलेगा services का आपको यहां पे services को भी expand करना है और दोस्तों यहां services के अंदर आपको scroll करके बिल्खुर नीचे जाना है U-series में आपको यहां पे आ जाना है U-series के अंदर दोस्तों देखिए यहां पे आपको एक option मिलेगा USP store, capital letter में आपको यहां पे बिल जाएगा आपको यहां USP store पे click करना है जैसे ही आप इस पे click करने यहां right side में दोस्तों आप देखिए आपको बहुत सारे options मिलेगे इसमें से second last option आपको मिलेगा start का, आपको यहां पे दोस्तों start पे double click करना है और यह छोटा सा page open होगा इसके अंदर देखिए आपको एक option मिलेगा value data और value data के अंदर आपको पहले से यह 3 मिलेगा आपको दोस्तों यहां पे इसको 3 को change करके, 4 type करना है यहां पे 3 को अटा के 4 लिखेंगे ok पे click कर देंगे उसके वाद से आपका USB port यहां पे disable हो जाएगा, change करने के वाद से आपको यहां पे अपने system को 2-3 बार refresh करना है, अब देखिए मैं अपने pen drive को दुबारा अपने laptop में लगाता हूँ और आप यहां पे देखिए मेरा pen drive अभी यहां पे detect नहीं कर रहा है क्योंकि मेरा USB port यहां पे disable हो गया है अब मैं निकाल देता हूँ pen drive को अब यह हो गया कि कैसे disable करेगी अगर दोस्तों आपको इसको enable करना है तो आपको same process यहां पे follow करना है और same process follow करके आपको यहीं पे आ जाना है USB store वाले option पे अब देखिए मैं आपको फिर से यहां पे बता लेता हूँ आपको यह registry editor ओपन करना है इसकी local machine में आ करके expand करना है system में आना है फिर आपको यहां तीसरा option current control set के अंदर आना है services के अंदर आना है और उसमें आपको यहां पे use series में आ करके USB store को ढूण लेना है यहां पे है और यहां पे start पे आपको फिर से double click करना है ठीक है double click करेंगे फिर से आपको यहां value data में आना है 4 को हटा करके अब आपको इसको फिर से वापस 3 कर देना है ok पे click करना है इन सब को अब आपको बंद कर देना है अपने सिस्टम को दो तीन बार आपको यहाँ पर रिफ्रेस्ट करना है और अब आपका USB पोर्ट इनेवल हो जाएगा देखिए मैं अपने pen drive को यहाँ पर लगा दिया अपने laptop में अभी आप देखिए मेरा pen drive यहाँ पर डिटेक्ट कर रहा है यानि कि मेरा USB पोर्ट अब यहाँ पर इनेवल हो गया है तो ऐसे बहुत ही आसानी से दोस्तों आप किसी भी laptop या फिल PC के USB पोर्ट को डिसेबल या फिर इनेवल कर सकते हैं उमीरे दोस्तों आपको यह वीडियो जरू पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको फ़र जा campus पसंद आया हो आप इसको लाइक करेए इसको जादा जादा श्यर करेए अगर ये वीडियो आप Facebook पे देख रहे हैं तो आप मेरे Facebook पे इसको लाइक और follow करेए अगर YouTube पे देख रहे हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन को जरूर दवाईए ताकि मेरे हर नया आना वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको असानी से मिलता रहे